Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा यहाँ पर अगर आप छठी क्लास की worksheet देखेंगे 26 science की 5 तारीख की Hindi मीडियम की worksheet है बेटा। तो आपको पौधों के भाग दिखाए गए हैं और इसमें आपको बताना है कि कौन सा हिस्सा क्या है। तो देखो भाई, यहाँ पर अगर आप बताएंगे तो सबसे पहले आपको जड़ दिख रहा है, तो ये तो जड़ है बेटा, तो नंबर वन हम जड़ पे डाल देते हैं। नंबर टू हमें पत्ते दिख रहे हैं। तना हमें कहाँ पे दिख रहा है, तो तना हमें यहाँ पे दिख रहा है। नंबर तीन पे तना है। नंबर चार पे फूल और नंबर पाँच पे शाखाएं हैं। तो नंबर चार पे आप ये बता सकते हैं फूल, और नंबर पाँच पे आप शाखाएं बता सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हमें अपने आसपास के पौधों को ध्यान से देखते हैं तो हमें तीन तरीके के पौधे दिखेंगे। सबसे पहले शाक या हर्ब्स दिखेंगे, जिन्हें ध्यानपूर्वक देखने पर हमें समझ में आएगा कि जो पौधे छोटे हैं उनमें तने हरे और कोमल हैं, जैसे धनिया और टमाटर। कुछ पौधों के तने कठोर हैं लेकिन वे मोटे नहीं हैं और उनकी शाखाएं तने के आधार अर्थात नीचे से निकलती हैं, जैसे तुलसी और नींबू। और पेड़ जो होते हैं उनका तना कठोर और मोटा होता है और उनकी शाखाएं तने के ऊपर से निकलती हैं, जैसे आम और नीम। अब जो आपको नीचे दिया गया है उसमें से आपको वन बाय वन सिर्फ ये बताना है कि कौन-कौन सा इसमें से क्या है। तो आप देखेंगे कि सबसे पहले आपको इमली बोल दिया गया, तो इमली एक पेड़ होता है। क्या होता है बेटा? पेड़। तो आप इसको ऐसे मार्किंग भी कर सकते हैं, वन टू थ्री। तो इमली तो हो गया पेड़, तो यहाँ पे आ गया नंबर तीन। चमेली जो नंबर दो पर आया। गाजर जो होता है वो तो श्रब होता है, तो गाजर पे हमने मार्क कर दिया श्रब यानी कि दो। चमेली पे भी दो मार्क कर दिया। उसके बाद पालक की अगर हम बात करते हैं तो ये हर्ब होती है, यानी ये शाक होती है। गुलाब की, रोज़ की अगर हम बात करते हैं तो झाड़ी श्रब होती है। पुदीना की अगर हम बात करते हैं तो ये शाक होती है। नारियल की अगर बात करते हैं तो ये पेड़ होता है। गुड़हल की अगर हम हिबिस्कस की बात करते हैं तो ये शाक होती है। और जामुन की अगर हम बात करते हैं तो ये पेड़ होता है। शाक का तना डैश और डैश होता है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे जैसे आपने ऊपर पढ़ा था, हरा और कोमल, हरा और कोमल होता है। पेड़ की शाखाएं ताना तने के ऊपर से निकलती हैं, जैसे आपने यहाँ पढ़ा होगा। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to channel, keep supporting us.